Hello everyone, welcome back to my channel life is easy. मैं आकृति, मैं यहाँ शेयर करती हूँ अपनी रेसिपीज और उससे related easy cooking tips and tricks. तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
आज मैं डोसे के साथ खाए जाने वाले चटपटे masala aloo की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। झटपट से बन जाने वाले इस masala aloo को डोसे के साथ खाने पर डोसे का स्वाद बढ़ जाता है। तो चलिए जल्दी से डोसे के साथ खाए जाने वाले masala aloo को बनाना स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप पहली बार मेरी रेसिपी देख रहे हैं तो मेक श्योर चैनल को subscribe ज़रूर करिए। इससे जब भी मैं कोई नई रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगी। तो चलिए masala aloo बनाना स्टार्ट करते हैं और देखिए मैंने यहाँ पर क्या-क्या सामग्री ली है। मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज के आलू लिए हैं जिसे मैंने अच्छे से कुकर में उबाल लिया है। इसकी जगह आप चार मीडियम साइज के आलू भी ले सकते हैं। उसके बाद मैंने देखिए यहाँ पर एक बड़े साइज के प्याज को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। इसी के साथ मैंने एक बड़े साइज के टमाटर को भी छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके रख लिया है। साथ ही मैंने masala aloo को तीखा बनाने के लिए तीन हरी मिर्च ली है जिसे मैंने लंबाई में कट कर लिया है। इसी के साथ मैंने आठ से दस कड़ी पत्ते लिए हैं। साथ ही साथ masala aloo में मिक्स करने के लिए मैंने यहाँ पर आधा कटोरी मूंगफली ली है। तो यहाँ पर देखिए आलू को मैं मैश कर रही हूँ। आलू को अच्छी तरीके से यहाँ पर मैश कर लेंगे। आलू जितनी अच्छी तरीके से मैश होगा उतनी अच्छी तरीके से इसमें मसालों का स्वाद जाएगा। तो देखिए यहाँ पर एकदम आलू बढ़िया से मैश हो गए हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पर गैस ऑन करके एक कढ़ाई डाल दी है। कढ़ाई के एकदम बढ़िया गर्म होने के बाद मैंने इसमें वन टेबल स्पून ऑयल डाला है और तेल के गर्म होने के बाद मैं इसमें मूंगफली डाल रही हूँ। गैस का फ्लेम यहाँ पर मैंने मीडियम रखा है और मीडियम गैस फ्लेम पर मूंगफली को मैं फ्राई कर रही हूँ। थोड़ी देर के बाद देखिए मूंगफली से चटकने की आवाज़ आने लगी है और उसी तरीके से मूंगफली को फ्राई करते हुए देखिए मूंगफली का कलर भी काफ़ी अच्छा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो मूंगफली यहाँ पर फ्राई हो गई है और इसे मैं अब कढ़ाई से बाहर निकाल रही हूँ। मूंगफली को फ्राई करने के बाद गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पर लो कर दिया है क्योंकि कढ़ाई यहाँ काफ़ी गर्म हो गई थी और अभी मसालों को छौंक लगाना है तो मसाले जले नहीं, इसके लिए मैंने गैस का फ्लेम लो रखा है। और अब मैं तेल में वन टीस्पून राई डाल रही हूँ। राई के क्रैकल होने के साथ ही मैंने कढ़ाई में एक चुटकी हींग भी डाली है। उसके बाद साबुत हरी मिर्च और कड़ी पत्तों को मैंने तेल में डाल दिया है। इनसे बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। और अब मैं इसमें कटे हुए प्याज को डाल रही हूँ। प्याज को हमें
गुलाबी होने तक फ्राई करना है।
तो प्याज को मैं मीडियम गैस फ्लेम पर फ्राई कर रही हूँ। देखिए प्याज को फ्राई करने के साथ ही ये हल्के गुलाबी हो गए हैं। तो अब मैं इसमें कटे हुए टमाटर को डाल रही हूँ। इसी के साथ मैंने वन टीस्पून हल्दी पाउडर, उसके बाद one teaspoon Kashmiri red chilli powder अच्छे कलर के लिए और स्वाद के अनुसार नमक को डाल दिया है। इन सभी को मिक्स कर लेंगे और टमाटर के सॉफ्ट होने तक इसे हमें फ्राई करना है। तो इसे मैंने ढक दिया है ताकि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए और गैस का फ्लेम यहाँ पर मैंने मीडियम रखा है। लगभग डेढ़ से दो मिनट के बाद देखिए लीड हटाने के बाद टमाटर यहाँ बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं, आप देख सकते हैं। तो अब मैं इस स्टेज पर इसमें मैश किए हुए आलू डाल रही हूँ और इसी के साथ मैंने वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर भी डाला है और इन सभी को अब मैं मिक्स कर रही हूँ। इस आलू को मैं हाई गैस फ्लेम पर मिक्स कर रही हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम हाई रखा है और अच्छी तरीके से आलू को सभी मसालों के साथ मैश करते हुए मिक्स कर रही हूँ। आलू सभी मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो गए हैं तो अब इस स्टेज पर मूंगफली को आलू में डाल देंगे और इसे भी एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। आलू काफ़ी अच्छी तरीके से फ्राई हो चुका है, देखिए। और यहाँ पर एकदम बढ़िया खुशबू आ रही है आलू मसाले से। देखिए इसका कलर भी एकदम परफेक्ट आया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो बस इस स्टेज पर मैंने गैस को ऑफ कर दिया है और डोसे के लिए आलू मसाला बनकर तैयार है। आप इसे डोसे के साथ मिक्स करके आराम से इंजॉय कर सकते हैं। इंस्टेंट क्रिस्पी डोसा बनाने की रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पर अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप चाहें तो जाकर वहां से चेक कर सकते हैं। मसाला आलू की रेसिपी पसंद आई है तो इसे एक लाइक जरूर करिए। जल्दी मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए हेल्दी खाइए, खुश रहिए।